तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? और सूचना के अनुसार जो है मानसून केरल पहुंच गया है और जल्दी ही एक आध हफ्ते के अंदर जो है हम लोग को सुहावनी बारिश का आनंद लेने को मिलेगा। तो चलिए जो मुख्य बात पर आते हैं। देखिए जिला janjgir champa वैकेंसी 2023, इसमें जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर और सहायक ग्रेड थ्री जो है यहाँ पर जॉब निकली थी। देख लीजिए, इसका लास्ट छः जून था, तो इस पर जो है अपडेट आ चुकी है। क्या अपडेट है ये हम देखते हैं। और मैं आपको भी कहना चाहूँगा कि भाई जॉब डाल के छोड़ देने से कुछ नहीं होता है, है ना। आपको क्या उसमें अपडेट्स आ रहे हैं ये भी आपको जो है पता करना पड़ेगा। तो इसके लिए जो है मेरे चैनल पे जितने भी जॉब से रिलेटेड जो पोस्ट डले हुए हैं, मैं प्रयास करूँगा कि सबका जो है वीडियो आपको ला के दे दूँ या डॉक्यूमेंट जो है वो मैं दे दूँ आपको। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रखिए, आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। आपके जितने भी अपडेट्स हैं जॉब से रिलेटेड वो आपको मिलती जाएंगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए, office of collector and district election Korba. तो यहाँ पर देखिए आ, ये क्या बोल रहा है, जिला निर्वाचन अधिकारी जिला जांजगीर चांपा, दावा आपत्ति आमंत्रण। तो देखिए दो सौ छियानवे जो है आवेदन <clears throat> सहायक ग्रेड थ्री के लिए दो सौ नवासी आवेदन और भृत्य हेतु कुल दो सौ छियानवे आवेदन जो है वो मिले हुए हैं, ठीक है। तो देखिए कितने कम आवेदन मिल रहे हैं, कहना चाहिए लोग अवेयर नहीं हैं, इसलिए मैं कहता हूं कि इस जगह कम पोस्ट है करके ना डालो, ऐसा मत कीजिए, ठीक है। ये देख लीजिए दो सौ नवासी आवेदन और दो सौ छियानवे आवेदन, और प्राप्त आवेदनों की पात्रता का निर्धारण चयन समिति द्वारा किया गया है। यदि किसी अभ्यर्थी को पात्र अपात्र सूची के परिप्रेक्ष्य में कोई आपत्ति हो तो वह अपना दावे और आपत्तियों सह प्रमाणित पत्रों सहित जिला निर्वाचन अधिकारी जांजगीर चांपा में स्वयं उपस्थित होकर <clears throat> 12 जून तक साढ़े पाँच बजे तक दे दें। अब इसमें देखिए अपात्रता का कारण क्या है ये भी देख लीजिए, ताकि आपका फॉर्म जो है ना अपात्र ना हो। एज थ्री के लिए देखिए, सहायक ग्रेड थ्री के लिए अब यहाँ पर देखिए जो सूची निकली हुई है कार्यालय जिला, हाँ तो देखिए पात्र एवं अपात्रता कारण, तो ये अपात्र है, कंप्यूटर प्रमाण पत्र एवं रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है। ये देखिए ये भूल गए हैं देवेंद्र सिंह, ठीक है। रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है, ये भी भूल गए हैं, ठीक है। और कंप्यूटर प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है, ये भी भूल गए हैं, तो ऐसी गलती मत कीजिए। रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है, बताइए रोजगार प्रमाण पत्र, तो ये पूरा लिस्ट है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। और वहाँ अगर आपने यहाँ पर फॉर्म डाला है तो आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं। और देखिए मेरिट किससे बनाया गया है ये देख लीजिए आप एक बार। मेरिट बनाया गया है पूर्णांक प्राप्तांक प्रतिशत, अर्थात कि टेन प्लस टू बारहवीं कक्षा के जो परसेंट है उससे जो है ना मेरिट यहाँ पर बनाया गया है। शैक्षणिक योग्यता का साठ परसेंट, तैंतीस, पैंतालीस, नहीं नहीं अभी ये मेरिट नहीं बना हुआ है, केवल ये पात्र और अपात्र सूची है, देख सकते हैं, क्योंकि इसमें ठीक है पात्र अपात्र सूची है। ये जैसे इसका तैंतीस परसेंट, तैंतीस छप्पन परसेंट आया है ये, तो इसका साठ परसेंट लिया गया है छप्पन का, तो तैंतीस दशमलव छः शून्य परसेंट आया है। तो अब ये देखिए यहाँ पर इनको कौशल परीक्षा में अंक लिया जाएगा, उसके बाद जो है ना मेरिट बनाया जाएगा। तो ये इस प्रकार से है, देख सकते हैं। और इसी तरह से है जो प्यून के लिए, तो प्यून के लिए पोस्ट निकला है आ, नहीं कितने लोग फॉर्म डाले हैं, तो फॉर्म डाले हैं दो सौ छियानवे शायद तक बता रहे थे, दो सौ पचहत्तर, दो सौ छियानवे लोग। अपात्रता का कारण क्या है, ये चीज़ बड़ा ज़रूरी है। पांचवी अंक सूची में पूर्णांक और प्राप्तांक स्पष्ट नहीं है एवं जाति और रोजगार पंजीयन संलग्न नहीं है, ठीक है। निर्धारित प्रारूप में आवेदन पात्र नहीं है। देखिए जो आप निर्धारित जो प्रारूप है ना उसी में आवेदन डालिए, ठीक है ना, ये चीज़ मिस मत कीजिए। अगला है पूर्णांक प्राप्तांक की सत्यापित प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है। अब ये क्या चीज़ है, तो देखिए ग्रेड डाला है इन्होंने, है ना, तो ग्रेड पूर्णांक प्राप्तांक आपको क्या बोला था मैं कि अपने स्कूल चले जाइए, स्कूल से अपना पूर्णांक और प्राप्तांक की जो है ना एक सत्य प्रति जो है वो बनाइए, वो ऐड कीजिए। और ये सब उसी लिए हो रहा है, पूर्णांक प्राप्तांक की सत्यापित प्रति संलग्न नहीं है। अरे बाप रे, पूरा का पूरा इसीलिए हो रहा है। ओहो, आप लोग जो फॉर्म भर रहे हैं उसमें ध्यान दीजिए इस चीज़ को। पूर्णांक प्राप्तांक की सत्यापित प्रति जो है प्रमाण पत्र संलग्न है, ग्रेड ग्रेड डाल दिए हैं, तो ये पूरा का पूरा जो है रिजेक्ट हो रहे हैं। जितने लोग ये ग्रेडेशन सिस्टम में है ना, वो लोग पूरा पूरा इसमें रिजेक्ट हो रहे हैं। कुछ लोग ज़रूर इसमें सबमिट किए होंगे, लेकिन अधिकांश लोग जो है इसमें अपात्र हो रहे हैं। तो आप लोग अच्छे से इस चीज़ को समझिए कि आपको कैसे करना है। मैंने बताया था कि फॉर्म रिजेक्ट करने में ज़रा से भी देरी नहीं करेंगे आपने अगर किसी प्रकार से थोड़ी सी भी गलती की तो। तो ठीक है दोस्तों, ये सभी डॉक्यूमेंट आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप चेक कर लीजिए और आगे से आप सावधान रखिए। Thank you.